वेलकम टो टेकनिकले प्रोटाइब दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हमारी जो मोबाइल समय सिस्टेम से एप्स होती है जिसी कि हमारे एंडुएट वह बनाया है यह गूगल ने तो गूगल की सिस्टेम एप्स तो उसमें होगी ही तो आपको मैं बता बहुत ही का ट्रास दाएक हो सकती है तो आपके लिए बहुत बोड़ी परेशाइन हो सकती है अगर आपका फूंस टॉरें मेंography कम है तो तो आपकी फॉन की स्टॉरेंज कम है उपार से इतनी ज्यादा एपस है बाकी की और उपर से सिस्टिप एपस जिनका कुछ उपयोग भी नहीं हो सकता कई सिस्टिम एप्स का उप्योग नहीं हो सकता है पर सभी सिस्टिम एप्स का हम उप्योग नहीं कर सकते हैं जिसे कि हम देख सकते हैं Google की सिस्टिम आप देख सकते हैं अब मैं मेरा मूबल में देख सकता हूं कि गूगल की जो एपस है वो गूगल की एपस के अगर मैं अनिस्टॉल करने की कोशिश करो तो डिसेबल का ओप्षिन दिखाता है तो इसके सब गूगल है क्रोम है जीमेल यह बहुत सारी गूगल की एप जो तो आज की वीडियो में मैं आपको फर्स तरीका बताऊंगा सेकेंड भी तरीका है मेरे पास अगर यह फर्स तरीके को अगर आप अपनाएंगे अगर इस पे ज्यादा लाइक साएंगे तो मैं सेकेंड जरूर बनाऊंगा इसमें ज्यादा से ज्यादा कमेंड किये सेकेंड बनाने के लिए तो मैं सेकंड तरीका भी बनाऊंगा पहला तरीका में आज आपको बताऊंगा कि हम यह system apps को disable तो ऐसे ही कर लेते हैं पर अगर हमें delete करना है तो हम उसे root करके delete कर सकते हैं हमारे mobile को root करके system apps को delete कर सकते हैं तो आपको root करने के लिए basically क्या करना पड़ेगा आपको application download करना पड़ता है जिसका नाम है Kingo root app आपको Google पर सर्च करना है Kingo root.ap download तो आपको कौन से भी announcer से application मिल जाएगी और इसको download करने के बाद आपको one click में root हो जाएगा ठीकि अगर आपको root कैसे करना है इस पे अगर जानना है तो मैं जल्दी उस पर वीडियो बनाऊंगा अगर आपको अभी जानना है तो आप YouTube पे बहुत सारी root करने की बहुत सारी Kingo root डल दे तो सारे result आ जाएगे तो अगर आप यह Kingo root कर लेते हैं और root कर देते हैं अपने फोन को तो इसके कुछ advantage है disadvantage तो है पर disadvantage ज्यादा है आपको root करने के फाइदे तोटी बताने का एक वीडियो मैं ने इससे पहले बना लिया है उसकी link description में है आप वहाँ से देख सकते हैं और इसके साथ दोस्तों अब हम अपने विशे के और बढ़ते हैं root करने के बाद आपको बस file to sdk file to sdk जो screen पे app आपको दिख रही है व और वहां से उस application को यूज करके आप कौनसी भी आपके आपके जो system app से उसे delete कर सकते हैं दोस्तों अगर मैं बात करूं root की तो ये एक बहुत ही बहुत ही धोकादायक और बहुत ही dangerous process है आपको अगर technology के ज्यादा बाते अच्छे लगती है आपको technology में ज्यादा information है तो आप अगरी है उसके जाकर आपको वीडियो देखना होगा तो इस तरह आपको मैं पहले से revise कर लेता हूं एक तो आपको root कर लेना है किंगरोट app से उसके बाद आपको file to sdk download करके उसमें से आप कौन से भी system app को delete कर सकते हैं तो कैसे delete कर सकते हैं आपको जब app download करेंगे तब आप आप जो भी देख रहे हैं चैनल को like कीजिए subscribe कर लीजिए और comment कीजिए कि second बनाओ तो मैं जल्द ही बना लूँगा क्योंकि क्योंकि चैनल को चैनल में जो भी मेरे बाकी की वीडियो से उसमें ज्यादा से ज्यादा में टेकनोलोजी की informative वीडियो बना है तो आपको subscribe भी करना है और मुझे suggest भी करना पड़ेगा कि इसके बारे में बनाओ इसकी बनाओ इसलिए मैं आपको बता रहा हूं कि suggest कीजिए तो देने वास दोस्तो चैनल को subscribe करना ना भूलिए लाइक तो जरूर कीजिए और share भी ज़िए